गाइस, क्या आपको पता है कि अब आप टीवी स्क्रीन पे चल रहे किसी भी फूड आइटम को टेस्ट कर सकते हो? गाइस, ये मजाक बिल्कुल भी नहीं है। वाकई में अब आप टीवी में चल रहे किसी भी फूड आइटम को टेस्ट कर सकते हैं। अब वो कैसे, वो तो आपको ये वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। और पिज्जा को लोग घर में ऑर्डर करके खाते हैं, बट क्या आपको पता है कि पिज्जा को अब स्पेस में भी डिलीवर किया जा रहा है? और क्या आपको पता है कि आखिर नंबर्स को इस तरह से ही क्यों लिखा जाता है? आखिर इसके पीछे की मिस्ट्री क्या है? और पासपोर्ट वीजा के बारे में आपने कभी ना कभी तो जरूर सुना होगा, बट क्या आपको पता है कि पासपोर्ट और वीजा में आखिर अंतर क्या है? तो ऐसे ही दिमाग को चकरा देने वाले facts का मजा लेने के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। तो गाइस, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर 6, आप सभी वेकेशन में कहीं ना कहीं तो घूमने जाते ही होंगे, तो ये आपके वेकेशन से रिलेटेड एक बहुत ही डीप फैक्ट है। तो एक स्टडी से ये पता चला है कि जब आप वेकेशन में घूमने जाते हैं तो वेकेशन में घूमने फिरने के दौरान आपको उतनी खुशी नहीं मिलती। आपको लग रहा होगा कि अरे यार मैं क्या बोल रही हूँ, जब हम घूमते फिरते हैं तभी तो हमें मजा आता है और खुशी मिलती है, बट नहीं, एक स्टडी से ये पता चला है कि कहीं घूमने फिरने के दौरान आपको उतनी खुशी नहीं मिलती, बल्कि आपके पूरे ट्रिप का सबसे बेस्ट और हैप्पियर पार्ट होता है प्लानिंग और प्रिपरेशन फेज। जब आप प्लानिंग करते हो ना कि हाँ हम इस जगह जाकर ये करेंगे, वो करेंगे, इनसे मिलेंगे, उनसे मिलेंगे, इन चीज़ों की शॉपिंग करेंगे, ये सामान ले जाएंगे, वो सामान ले जाएंगे, ये जो फेज होता है ना, ये आपके पूरे ट्रिप का सबसे खुशी वाला पल यानी सबसे हैप्पियर पार्ट होता है। आपके पूरे ट्रिप में प्लानिंग और प्रिपरेशन फेज ही आपको सबसे ज्यादा खुशी दिलाता है। इस वक्त ही आप सबसे ज्यादा खुश रहते हो प्लानिंग और प्रिपरेशन फेज में। ये फैक्ट आपकी लाइफ के साथ काफी रिलेटेबल होगा अगर आप वेकेशन में अक्सर कहीं ना कहीं घूमने जाते होंगे तब। बाय the way, मैं इस फैक्ट को बहुत अच्छे से फील कर सकती हूँ because I love travelling. Fact number 5, अभी मैं आपको कुछ ऐसे मोस्ट एक्सपेंसिव चीजों के बारे में बताना चाहती हूँ जो कि है बिल्कुल यूजलेस, बट दाम सुनकर आप बेहोश हो जाओगे। तो ये है 22 कैरेट गोल्ड का टॉयलेट पेपर, जिसका प्राइस है 10 करोड़ 40 लाख रुपए। मतलब कुछ भी। और इसके बाद मैं और क्या कहूँ, कहने लायक कुछ नहीं बचा इस टॉयलेट पेपर के बारे में। अब ये क्या है, उल्टा चश्मा, इसका प्राइस तो देखो आप लोग, 55,672। जी हाँ, ये है गुची के अपसाइड डाउन ग्लासेस, जिसका प्राइस है 55,672। मतलब ग्लासेस है वो भी उल्टे, जिसके लिए मुझे 55,672 रुपए पे करने पड़ेंगे।
मतलब पागल हूँ क्या मैं, कुछ भी। नेक्स्ट है 38,000 की ये गोल्ड टूथपिक। Oh my God. पहली बात ये कि आप इससे अपने दांत में फंसे खाने को तो साफ करेंगे है नहीं। सबसे पहले तो आप इसे सेफली अपने तिजोरी में बंद करके रखोगे। मतलब गलती से अगर आप इस टूथपिक को निकालोगे भी ना तो इस टूथपिक को आपकी पूरी फैमिली यूज करेगी। अरे भाई समझो ये गोल्ड टूथपिक है, एक टूथपिक से पूरी फैमिली को काम चलाना पड़ेगा। <laughs> समझे? क्या आप 38,000 के इस गोल्ड टूथपिक को खरीदना चाहोगे? मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। I hope आप इसे खरीदना जरूर चाहोगे। फैक्ट नंबर 4, हम सभी नंबर्स को कई शताब्दी से लिखते आ रहे हैं, बट क्या आपको पता है कि नंबर्स को इस तरह से ही क्यों लिखा जाता है? आखिर 1 को इस तरह से ही क्यों लिखा जाता है? 8 को इस तरह से ही क्यों? 9 को इस तरह से ही क्यों? तो असल में सभी नंबर्स को नंबर ऑफ एंगल के हिसाब से डिजाइन किया गया है, जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हैं। 1 में सिर्फ 1 एंगल होने की वजह से ही इस तरह से लिखा जाता है। 2 में 2 एंगल होने की वजह से, 3 में 3 एंगल होने की वजह से, 7 में 7 एंगल, 9 में 9 एंगल। तो ठीक इसी तरह से 0 में कोई एंगल नहीं होता, इसलिए 0 को इस तरह से लिखा जाता है। अब आपको नंबर्स के इस सीक्वेंस के रहस्य का पता चल गया होगा कि आखिर नंबर को इस तरह से ही क्यों लिखा जाता है। फैक्ट नंबर 3, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को पता होना ही चाहिए। तो गाइस क्वेश्चन ये है कि पासपोर्ट और वीजा में अंतर क्या होता है। दोनों का नाम तो आपने कभी ना कभी तो जरूर सुना होगा, बट इन दोनों के बीच का डिफरेंस में भी आप सभी को पता नहीं होगा। जब कभी भी आप फॉरेन कंट्री जाते हैं तो आपको पासपोर्ट और वीजा की जरूरत पड़ती है। बिना पासपोर्ट और वीजा के आप विदेश नहीं जा सकते। बट कुछ ऐसे भी देश है जहाँ की आप बिना वीजा के जा सकते हो। बहुत लोगों के मन में ये कंफ्यूजन होती है कि आखिर वीजा और पासपोर्ट में अंतर क्या है। तो पासपोर्ट एक ऐसा लीगल डॉक्यूमेंट है जो कि विदेश में आपकी पहचान यानी आपकी आईडी प्रूफ के काम आता है। बिना पासपोर्ट के आप विदेश यात्रा नहीं कर सकते। पासपोर्ट में पासपोर्ट होल्डर की पूरी जानकारी दी रहती है, जैसे कि नेम, जेंडर, बर्थ प्लेस वगैरह वगैरह। पासपोर्ट का यूज विदेश यात्रा करने के लिए किया जाता है। अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो आप विदेश यात्रा नहीं कर सकते। तो गाइज अब बात करते हैं वीजा के बारे में। आखिर वीजा क्या होता है? तो वीजा वो कागज है जो कि किसी पर्सन को किसी और देश में रहने, घूमने फिरने और काम करने के लिए लेनी पड़ती है, और ये परमिशन उस देश के द्वारा दी जाती है जिस देश में वो व्यक्ति रहना चाहता है। That's it. तो ये था पासपोर्ट और वीजा के बीच का अंतर। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फैक्ट नंबर 2, गाइस क्या आपको पता है कि अब आप टीवी स्क्रीन पे चल रहे किसी भी फूड आइटम को टेस्ट कर सकते हो? अब आप कहोगे कि अरे यार ये फिर से क्या मजाक है, टीवी स्क्रीन पे चल रहे किसी भी फूड आइटम को भला कैसे टेस्ट किया जा सकता है? बट बट आज के इस टेक्नोलॉजी से भरी इस दुनिया में कुछ भी पॉसिबल है। और जब भी टेक्नोलॉजी की बात होती है तो हमारे दिमाग में सबसे पहले आता है जापान। तो जापान के एक प्रोफेसर ने एक ऐसे टीवी को बनाया है जिसे आप इस तरह से चाट कर टेस्ट कर सकते हो और आप टीवी को चाट कर टीवी में चल रहे फूड आइटम के फ्लेवर का मजा भी ले सकते हो। जैसे कि आपने टीवी में कुकिंग चैनल्स को तो देखा ही होगा और कुकिंग करते वक्त वो कहते हैं ना कि आज हम बनाने जा रहे हैं आलू के पराठे, और उस डिश को बहुत ही मजे से खाकर दिखाते हैं। बट अब आपको उसे खाते देख अपने मुंह में पानी लाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आप खुद इसे टेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि जापान में आविष्कार हो गया है ये मशीन जिसका नाम है टेस्ट the TV, TTTV। अब ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई है जिसके जरिए आप टीवी में चल रहे फूड आइटम को टेस्ट कर सकते हो। जैसा कि इस मशीन को आप देख सकते हैं, ये एक स्प्रे टेक्नोलॉजी है। एक टीवी होता है और उसके ऊपर एक साफ सुथरी शीट बनी होती है जिसे आपको चाटना है। यहाँ पे 20 तरह के अलग अलग फ्लेवर की स्प्रे लगी होती है। जो भी खाना आपके स्क्रीन पर चल रहा है, जो भी खाना आप खाना चाहते हो, बस वो बटन दबा दो, उसके इंग्रेडिएंट्स की स्प्रे उस साफ सुथरी शीट पर स्प्रे होने लगती है। और बस क्या, अब आप उसे चाटो, आपको वैसा ही लगेगा कि आप उस खाने को टेस्ट कर रहे हो जो कि आपकी स्क्रीन पर चल रहा है। टेस्ट the TV, TTTV। मतलब इस टीवी को देखकर मैं बस यही कहना चाहूंगी कि आज के इस टेक्नोलॉजी से भरी दुनिया में कुछ भी पॉसिबल है। कुछ भी मतलब कुछ भी पॉसिबल है। अमेजिंग। और सिर्फ यही नहीं, जापान के इसी प्रोफेसर ने फूड से रिलेटेड बहुत सारी चीजें बनाई हैं। जैसे कि उन्होंने एक ऐसा फॉक बनाया है जिससे खाना खाने के बाद खाना और भी ज्यादा टेस्टी लगता है, यानी खाना का टेस्ट और भी ज्यादा बढ़ जाता है। आगे जाने से पहले ऐसे ही अमेजिंग और नॉलेजेबल facts को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। फैक्ट नंबर 1, अगर आप पिज़्ज़ा ऑर्डर करते होंगे तो आपको पता होगा कि वैसे तो पिज़्ज़ा डिलीवरी फ्री है, बट 2001 में कुछ ऐसा हुआ जिसे सुनकर आप कुछ इस तरह से चौंकने वाले हैं। तो साल 2001 में हुए एक पिज़्ज़ा की डिलीवरी के लिए कुछ 100, 200 या फिर 1000 नहीं बल्कि पूरे 7 करोड़ रुपए खर्च करने पड़े थे। अब आप सोचेंगे कि एक 100 रुपए के पिज़्ज़ा की डिलीवरी के लिए 7 करोड़ रुपए कुछ ज़्यादा नहीं हो गए, कुछ क्या बहुत ज़्यादा नहीं हो गए? तो गाइस, दरअसल 2001 में हुई ये पिज़्ज़ा डिलीवरी कोई आम डिलीवरी नहीं थी, बल्कि ये 7 करोड़ की पिज़्ज़ा डिलीवरी स्पेस में हुई थी। जी हाँ, इस पिज़्ज़ा को स्पेस में डिलीवर करने के लिए 7 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। दरअसल ये पिज़्ज़ा हट का स्पेशल पैन पिज़्ज़ा यूरी उसाचेव के डिमांड पर एक रॉकेट द्वारा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजा गया। पिज़्ज़ा हट ने इस 6 इंच के पिज़्ज़ा को तैयार किया था और पिज़्ज़ा हट दुनिया का सबसे पहला स्पेस में पिज़्ज़ा डिलीवर करने वाला कंपनी बन गया। And that's amazing guys.
क्योंकि स्पेस में पिज़्ज़ा डिलीवर करना कोई आम बात नहीं।
वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और इन सारे facts में से सबसे ज़्यादा अमेजिंग आपको कौन सा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और इस वीडियो का लाइक एम है 2K और इसे आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कर देना। और आप मुझे मेरे इंस्टा, फेसबुक और ट्विटर में भी फॉलो कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching this video.